नमस्कार आप देख रहे हैं ग्लोब नीज धारकंड मैं नंदीता आपके साथ आए नज़र डालते हैं आज के समचारों पर राची गरीब रत एक्स्प्रेस टेंग से 24 बच्चे और बच्चे रेस्क्यू कर लाए गया राची सभी का कोड़ना जाच के बाद CWC की टीम को सौब दिया गया ज़रकंड सरकार मानफ तसकरी पर अंकुछ लगाने के लिए सक्त रवईया अपना रही है सीम हिमन सुरिन के निलेश पर देज बर से मानफ तसकरी के शिकार लोग को मुक्त कराया जारा है इसके साथ उनका पुनरवाज भी किया जारा है इसी किते दिली से ज़रकंड के 24 बालक बालिकाओ को मुक्त करा कर ज़रकंड लाए गया यह सभी ट्रैफिकिंग के शिकार हुए थे यह बच्चे ज़रकंड के विविन जीलो से है इससे सबसे पहले कोर्ट में पेश किया जाएगा उसके बाद उनके परिवार को सपूदर कर दिया जाएगा ज़रान NCW के अधिश्टा से बात करने पर बताया कि उनके मेरित के हिसाब से उनको सिक्षा दिलाया जाएगा साथी साथ दो हजार पर मंद पढ़ाय के लिए दिया जाएगा गौरतलवे की ज़रकंड में मानब तसकरी को लेकर दलाल या पर काफ़ी एक्टिव है बच्चे बच्चे को बहला फुसला कर देश के विविन जगों पर काम कराने के बहाने ऐसो अराम के सपने दिखा कर दिल्ली मुंबईया अन्य महानगरों में भेज दिया जाता है इसी को लेकर मैला पाल भी वाग छारकंड सरकार दोरा तरह तरह के भियान चलाय जा रहा है ताकि इनके चंगुल से बच्चे बच्चे को बच्चाय जा सके चांगा इनके लाहे हैं किया त्षानए अलग अलग जीलों की लड़किया है और 26 लड़किया हैं जो देश के अलग अलग राजियों में लड़कियां बहुत कती स्थित फ्रस्ते Schritt कर रही हl belang ती की जिने की जो लोगों की पसंद है उसके तहथ इनके लिए रेस्ट जो फैमिली उन्वर्ट थे इनको कहीं ले जाके निको परसितिया में काफी जिन्दगी से रूबरू होते हुए इन्हें लगा कि अब किस तरह यहां से निकला जाए यह सुचना है हमारे ओन जूरो सबसे जादा लड़किया हमारी ठर्स लड़किया साभगंजयली की आज के समय सबसे ज्यादा सट़्सर लिच्टी कि रूपधर जाता हैं सबसे जब्रड़ Η जिलों की जादा लड़किया है इनकि सबसे ज्देश बड़के नहीं ने पर simplement प्रमगेसा से Meter कि मिश्य देखिए सबसे पहले तो मुझे इस बात की खुसी है कि टोटल की संख्या में 22 लड़कियां दो लड़का बच्चा और दो स्कॉर्ट टीम भी साथ में आई है टोटल संख्या 26 की है लेकिन एजसी टबलो सी जो हम लोग बच्चों पर काम करते हैं हम लोग माइनर बच्चों पर काम करते हैं 22 लड़कियां हैं और दो लड़के हैं देखिए वहां पर जारखन के पीड़ी तो सोसित बच्चे हैं उन पर काम करना और उनको वापस घर बेजना तो मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि आज 24 बच्चे अपने घर को आए हैं अपने जारखन में आए ह लेकि मुझे इस बात को बहुत दुख है कि मुझे लाना पड़ा और ये बच्चे आए हैं तो सवाल ये उड़ता है कि बच्चे वहां तक कैसे पहुँच गया तो ये बहुत संजीदा भी सह है बहुत संसिटिविटी के साथ सरकार काम कर रही है और मुझे ऐसा लगता है क कि और भी ज्यादा बढ़ चड़ की काम करने की जरूरत है ताकि खुशी के साथ साथ जो बच्चों को आने के बाद जो रूबरू होने के बाद जो जो स्टोरी सामने आती है वो दिल दहल आने वाली बात है कि जारकन में आए दिन ऐसे घटना घटके रहते चाहिए गुमला हो या पाकूर हो या पर लौरदगा इस तरह से बच्चों को काम के बाहन है में सब्सक्राइब करते हैं कि सबसे पहले तो हम यह कहना चाहेंगे कि गरीबी जो है वो किसी भी घटना का या किसी भी क्राइम का अंजाम नहीं हो सकता है तो इस जिसको तो हम कंडेंड करते हैं लेकिन सवाल यह उड़ता है कि जो भी ट्राफिकर्स जो भी दलाल दलाली करके यहां से दिल्ली तर या हर स्टेट में कहीं ने कहीं बच्चों को पहुंचाते हैं तो वो सबसे पहले टार्गेट करते हैं क इसमें कोई एक आदमी की भूमिका नहीं है इसमें दस से भी ज्यादा इस्टेकोल्डर की भूमिका है जिसमें मुझे ऐसा लगता है कि उसका फामली भी जी है वो पहला स्टेकोल्डर से चुकि वो किसी भी हालत में प्रलोवन का शिकार हो जाते हैं जो लिक्विड मनी 2000-4000- प्रवाइज़ दिया जाता है वो इसके भूमिका में आ जाते हैं और उसके लालच में आ जाते हैं चुकि अगर उनको यह पता चलेगा कि मेरे बच्चों को बाहर भेज करके उन बच्चों के साथ वालिंस किया जा रहा है तो मुझे नहीं लगता है कि कोई भी पेरेंट्स त प्रौलोहों के शिकार हो जाते हैं जो भी बच्चे हमारे पास आए हैं मैं यहां पे बाल का लेंड समीति की अध्याग्ष कि भूमिका में हुँ और सबसे पहले बच्चे हमारे कोट में प्रेड्यूस होंगे और हर बच्चे की case history देखी जाएगी और case history इस प्लिखने के बाद जो बच्चे जिस जी ले के हैं उनको ट्रांस्वर किया जाएगा उसके बाद घर की इनडिविज्व की जाएगी ताकि एक गोल सेट हो एक मैसेज जाए कि जो भी ऐसा लोग काम कर रहे हैं उनको थोड़ा सा डर हो और हर बच्चे अगर कोई बच्चा पढ़ना चाहता है उसको स्कूल में अडमिशन लिया जाएगा सरकार सरकार का स्कूल अगर कोई बच्चा फिनांसियल कारण से अगर वो पढ़ नहीं पाया तो उन बच्चों को अभी सरकार के द्वारा दो हजार पर मन्थ बच्चों को दिया जा रहा है पढ़ाई के लिए तो वो बच्चे को उनको स्पांसर सिप से जोड़ा जाएगा कहने का मतले भी कि जो ब बच्चे का रिकवर्मेंट है सर्कार तदफरे करने के लिए बाल के लिए असमीती तदफर है और हमारे जीला प्रशाशन मेरा नम है डॉक्टर रुपा वर्मा अध्यक्श बाल के लिए अनसमीती रची disse राजी में भगवान जगनात की रतियात्रा निकालने को लेकर अज़ारकन हाई कोट में सुनवाई हुई सुनवाई के दौरान हाई कोट ने का कि इस मामले में राजी सरकार उचित फैसला ले कोट ने का कि राजिसरकार अगर रतियात्रा निकानने को लेकर कोई फैसला लेती है तो जौरान सुप्रीम कोट के पूरी में रतियात्रा निकानने को लेकर दिये गए गाइडलाइन्स का पालन किया जाए कोट ने का कि वर्तमान में COVID-19 के संक्रमन को देखते हुए राजिसरकार की ओर से इस पर फैसला लिया जाना चाहिए राची में भगवान जगनात की रतियात्रा की परंपरा 300 सालों से चली आ रही है दरसल पिछले साल 2020 में भी कोटना संक्रमन की वज़े से राची में रतियात्रा नहीं निकाली गई थी पारा जुलाई को इस बार भगवान जगनात ब्राता बलभद्र और माता सुबद्र की रतियात्रा निकाल ले की तारीक है लेकिन संक्रमन की वज़े से सरकार ने स्वात सुरक्ष सप्ते की तरह किसी भी तरह के मेले या बीड़बार के आज़न फर पावंदी लगा रखी है तीन सव वर्सों से चले आ रहे हैं जगरनात पूर मंदिर रतियात्रा को लेकर एक जनहित याचिका दायर की गई थी जिसकी सुनवाई करते हुए आज मानियम मुख नयमूर्ती डॉक्टर रवी रंजन एवम नयमूर्ती सुजीत नारायन प्रशाद की खंड़ पीठने राज्य सरकार को इसमें निर्णय लेने के लिए कहा है और मौखिक टिपनी करते हुए कहा कि चुके आदेश की कॉपी आने में समय लएगा इसलिए राज्य सरकार के अधिवक्ता राज्य सरकार को संपर्क कर उन्हें सुचीत करें कि यथा से ग्रीज पर निर्णय लें कि किस प्रकार से रथ्यात्रा की ब्यवस्था की जा सकती है जिसमें सिमित लोग हो और सिमित सर्कों के साथ इस रथ्यात्रा को निकाला जा सके इस पर राज्य सरकार को निर्णय लेना है दोरंडे सित राज्य स्रम विवाग ने ट्रेड यूनियन लाइसेंस को लेकर गिरनाज सिंग के अधिश्ता में बैटक की गई बैटक में श्रम मंत्री सत्यनन भोकता शामिल हुए बैटक में 950 ट्रेड यूनियन का लाइसेंस में लगबग 750 ट्रेड यूनियन का लाइसेंस को समाप्त कर दिया गया है उसी को लेकर बैटक में चर्चा की गई चर्चा के उपरांत ये निर्णर लिया गया अपना ये सीरे से ट्रेड यूनियन का लाइसेंस बनेगा इसके लिए कुछ सर लिकरन किया गया है जिसे आसानी से ट्रेड यूनियन को लाइसेंस मिल जाएगा श्रवं बिबा के सचीव को निदेश दिया गया है जल्दी ट्रेड्य उनियन लाइसेंस को लेकर जलसे जलो समझ आ रही हूँ से निफटारह किया जाए परवर्ति सरकार से मामला चलती हुआ रही थी लेकिन अब या मामला जल्दी समाप्ट कर दिया जाएगा और लाइसिंस मिल जाएगा गिरनाथ mention सामिल हुए थे भाष बाने तए गिरनाथ सिंग ने कहा 만तरी जी से सकरात्मक बाते हुए है जल्दी न सब मामलों को हल कर लिया जाएगा ट्रेड उनियन लाइसेनस का राफसलाफ साफ हो गया है मंदری चीकाश वासन से यह बहुत लंबत मामला था वहिश्यम विवाग के सचीवने का ट्रेड उनियन लाइसेंस के लिए अब नए सीरे से काध़ी प्रक्रिया करनी होगी जन्हें लाइसेंस लेनी है लाइसन्स लेने से अब किसी भी रकार का पेचीदा नहीं रहेगा नौ लाग दो हजार किसानों के कर्ज माफिक के बादर राजी के 19 लाग किसानों को केसी से के मादन से बड़ी राहत देने के तैयारे क्रिशी विवाग कर रही है क्रिशी मंतरी बादल पत्रलेक ने कहा कि राजी के 19 लाग नए किसानों का आवेदन लिया जा रहा है इन आवेदनों को बैंकों को दिया जाएगा बैंकों के लिए टारगेट सेट होगा मंतरी बादल पत्रलेक ने राजी के सभी बैंकों से अपील कर कहा किसानों के लिए आ गया है साती मंत्री ने सभी जीलों के उपरतों को भी निदेश दिया है और कहा बैंकों से तालमेल रखे ताकि विपत्ति के समय भी हमारी सरकार किसानों के साथ खड़ी रहे मंत्री ने कहा दो लाख शालीस अजार बारा किसानों के लिए नौसो असे करोर छे लाख रिलीज किया गया है राजसरकार द्वारा जिसको लेकर जीला अस्तर पे जो हमारे जीला विविन डारेक्टरेट के जीला प्राड़ का रही है उन सबको इस बार जो समय से मौनसून आया तेरा जुन और हमने उसके ठीक एक मेना पहले से बीज भी तरब सुन किया चुक्कि इस बार कलेंडर बना सबको सिस्टमेटिक और एकॉर्डिंग टू प्लैन किया जा रहा है दूसरा यह कि मान्य मुखमंत्री जी ने जो विवाग की समिच्छा की थी उन्होंने जो विवाग को सुझाव दिया था टास्क दिया था कि हमें मचली पालन के छेत्र में वन गूट्स वन डिस्टिक वन क्रॉप उसको लेकर विवाग की गतिवीदियों को तेज करना है और साथ ही जो सिस्टर डिपार्टमेंट जिस पर हम डारेक्ट या इंडारेक्ट रूप निर्वर है जैसे इरिगेशन जल संसाधन से चेक्डेम वगेरा बनता है बड़े तालावों का जिर्नेधार होता है कोडिनेसर ग्रामिन विकास से कुवां बनता है वहां से कोडिनेसर फोर्ट प्रोसेसिंग के यूनीट लगने है जैसे आप कहते हैं बराबर कि तर्बूज नहीं भिक रहे है तर्बूज सब जगा पैदा हुआ है पैदावार हुआ है तो उसका पाउडर या टोमेटो केचप बना सकता है यह काम के लिए हमें फोर्ट प्रोसेसिंग इंडस्ट्री पर डिपेंडेंट करना पड़ता है तो इन सब चीजों को लेकर आज हमने कहा कि आपको सभी डिपार्टमेंट के लोगों से करना है मान्य मुखमंत्री जी का यह था चीफ सेक्रेटरी, डेवलब्मेंट कमिशनर और स्पेशल सेक्रेटरी इन सब चीजों को मॉनिटर करने के फाइनेंस सेक्रेटरी को भी कहा था और खास करके जो के सीसी हमने दिया है उसको भी लेकर अभी वीसी है चार वज़े से सबी डिष्टिक उपाई के साथ तो फिजिकल एक प्रोग्राम था जिसका टेक्निकल सेसन अभी चल रहा होगा विर्षा अग्रिकल्चर उन्वर्शिटी के जो किर्शी विज्यान केंद रहे है वो कैसे कोडिनेट कर रहे है कुल मिलाकर आब इस देखेंगे तो विगत दस वर्षों में जो हमारा खाद्यान उत्पादन था तो वो डवल हुआ है इसको हंड्रेट परसेंट और एचीव करने के लिए क्या हमें कारगार प्लैनिंग करना चाहिए तीन साल का कि जब वर्तवान हेमन स्वरेंजी के कार्जकाल पुरा होगा जो सपना हमारा है कि 24 लाख विर्षा किसान को सम्रिद बनाएंगे जो जीडीपी में अभी का युगदान 12 परसेंट है उसको 20 परसेंट तक ले जाएंगे ये एक डाटा सभी चीजों को का जवाब है कि हमारा जो 10 लाख हेक्टेयर का गैप है नेट जो एरिया है जिस पर ह कर सकते हैं वो 38 लाख हेक्टेयर है पूरे परदेश में लेकिन खेती होती है मातर 28 लाख हेक्टेयर तो 10 लाख हेक्टेयर का जो गैप है तो वो हम इरिगेशन डिपार्टमेंट ग्रामिल विकास इन सबसे कॉड़नेट करके या फोरेश्ट विभाग जो कि फोरेश्ट भी और हम अन्य उत्पादन में भी पूरे राज के अग्रनी राजियों में खड़ हूँगे एक सपना हमने देखा है जिसके मोनिटर मान्यमुक मंतरी जी खुद कर रहा है और जब उनके विवाग्या समिक्चा आपने देखा होगा तो 5 घंटे की बहुत बड़ी बाठक चली सब लोग चीफ से करेटरी से लेकर सभी लोग इसमें सिर्करत कर रहे थे और हमने जो सरकार की भावना है मान्यमुक मंतरी जी के निर्दिश पर अपने बिभाग के और सभी बिभाग के आलादिकारी को बता दिया राज की जनता से हमने जो godai किया था चिनोतियों भरा साल COVID-1, COVID-2 ये कोई जानता निता कि आएगा पर किसान को हमने सुरू से कहा कि अपना परिवार माना है वोट वेंग की तरह हम इस्तेमाल नहीं करते किसान का बेटा है किसान के दुख दर्द को समझते हैं उनकी पीडा को समझते हैं और से दूर करने का प्रियास हम करते हैं इस वीपत्ती के समय में ना सिर्फ 9,002,000 किसानों के करजे माप करना है जिसमें 2,46,012 किसानों के लिए 986,00,000 हमने रिलीज कर दिया है बलकि 19,00,000 और लोग के आवेदन जमा लेने हम है एक मीशन मोड में अरुस आवेदन को जमा लेके बैंकों को टार्गेट देना कि आपको इनके लिए आगे आना है इसके लिए चीप सेक्रेटरी अधिक्सता में फाइनस सेक्रेटरी इन सब पर ये लोग चीजों को मॉनिटर करेंगे किरसी वाग कि आज कारसाला इसको लेकर है कि 2400 जीडो में जो ये आंकड़ा है 19 लाग से जैदा भी हो सकता है जो आंकड़ा है बहुत आदमी हो सकता है उसमें बाहर हो, माइगरेंटों, रेश्टिसन नहीं करा सको लेकिन कम से कम उतने लोगों का आवधन लेना है और हमें ये बताना है बैंकों को टार्गेट देना इसलिए एक मोका है राज के किसानों के लिए जो सोचते हैं कि विपत्ति के समय सरकार मेरे लिए क्या कर रहे है सरकार आपके लिए अफसर ला रही है आप इसमें आएंगे इसको सबसे पहले सभी जीला के उपायक्त को यहां से आज विवाग के अस्तर पर दिशा निर्देश जाएगा और उसके बाद जीला से विविन पर्खंडों में जाएगा और ये आवधन जो मान्यमक मंत्री जीन इस गटवन्में की सरकार न जो सपना देखा है उसको हम पूरी तरह से धरातल पर उतारने की तयारी सुरू कर चुके हैं डालसा के निदेश पर 10 जुलाएक और राश्टी लोक अदालत का अज़न राची में होना है जिसको लेकर राची जीला विदिक सेबा प्रादिकार की तरफ से तयार रिपोर्ण कर ली गई है लगवग 10,000 पक्चकारों को नोटिस निर्गत कर दी गई है सरवधिक मामलो का निश्पादन के लिए टोटल 47 बिंच का गठन किया गये है राच्टी लोक अदालत दो माईनों पर खास होगी इसने पहला वर्चल और फिजिकल दोनों मादन से मामलो का निश्पादन किया जाएगा मैं बैंक और प्रसासनिक से जुड़े मामलो का निश्पादन के लिए बैंक के विविन ब्रांच और प्रसासनिक कारड़े में सुनवाई की जाएगी जिसका पूरा मॉनिटरिंग जीला विदिक सेवा प्राधिकार राची करेगी और साथी साथ बैंक का गठन भी कर दिया गया है 29 बैंक बैंक से संबंधित मामले बन से उत्पाद से संबंधित मामले ट्राफिक कुलान्च और भी कई प्रकार के मामलों का चयन किया गया है उसने को नियाई पताभिकार आची के द्वारा पहला तो यह है अम लोगे बंज को हम लोगों स्भूयत चुर्ण से संबंदित मामले है उन सारे बंचों को हम लोगों प्राइब करोना का राष्टेलों का रतायुजित की जा रही है इसलिए हम लोगों का विशेश ध्यान इस बात पर रहेगा की कोबिट प्रोटोकॉल का कुंता फालन किया जा सके और साथ ही साथ जो एक क्राउड जो 10,000 पक्षकारों को नोटीस किया गया है उस क्राउड को हम लोगों ने डिसेंटलाइज करने के प्रयास किया है कई जगहों पर ताकि जो पक्षकार हैं उनको मामलों में राहत भी मिले उनके मामलों का निस्पादंग भी हो और साथ ही साथ जो कोविट प्रोटो जन थोड़े से खुश नजर आ रहे हैं वज़ा है उनकी मां का ऑपरेशन होना जी हां हम बात करें गिरीडी के पंजबा की रहने वाली उशा देवी की जो कंभी रुप से ब्लैक फंगा से पीडित रीम्स में इलाज रत थी रीम्स के एंटी ओटी में डॉक्टर सी के बिर सौरब गुपता ने बताए कि उनकी ममी की आँक और नाक का ऑपरेशन हुआ है प्लास्टिक सरजरी और बेन अभी तक नहीं हुआ है डॉक्टर द्वारा कुछ बताया नहीं गया है उनकी ममी को आईशियू में सिफ्ट किया गया है उपरेशन करके संक्रमित एक आँक और जबड़ा निकाला गया है जब कोट द्वारा संग्यान लिया गया तो सारा व्यवस्ता रीन्स द्वारा किया गया पहले बाहर ले जाने की बात की जा रही थी वहीं मरीज की बेटी भी आज खुश है पहले तो पूरी तरह से निराश हो चुके थे लेकिन अब उनकी ममी का दॉक्टर डीके सिना ने का कि आज ब्लैक फंगर से पीडित उशा देवी का एंटी की नोडल अफसर सी के बिरुआ की देखरेक में ऑपरेशन किया गया है इस ऑपरेशन मैंने विभाववी टीम की भी साहता ली गई आज मरीज उशा देवी के ब्लैक फंगर की वज़े से जो टीशू देट हो गए थे उन्हें काट कर हटाएगे है ऑपरेशन के बाद उन्हें आई सुए में सिफ्ट किया गया है मरीज पहले से ही सीरियस थे ऑपजेवेशन में रखा गया है कुछ कंफ्यूजन की चलते ऑपरेशन में देरी हुई लेकिन आज ऑपरेशन हुआ है हम वें उम्मीद करें कि वें ठीक हो जाएंगे अस मामले में कोट का भी हस्ते छेप रहा कोट में सुएता संग्यान लिया जहां तक मेरी जानकारी है इसके मताबिक कोट को लगा की जानबूच कर देरी की जा रही है रीम्स परमिंदक द्वारा कोट को बताया है कि जहां मर खोशी है और मतलब थोड़ा खोशने बहुत ज्यादा खोश है और यह आज तो ममी का सिप आखा नाक का ओप्रेशन हुआ है और प्लास्टिक सजेरिया ब्रेन का अभी तक हुआ नहीं है अब क्रांप द द क्या कर द द्थ दोस्यादतेटीक द भी कुछ है हमलों को पुरा रिपोर्ट बताये नहीं हे क्या और अबही तो आइस यह सीप्ट किया गए है कि दास 15 धूआ अचाने शिवा और पूरा फिर ucz banana क्या हुआ क्या निए Mixerai दुट किया लेकिन हन्हों कर जो सेंपर मिला तर उससे एक अर्फ निकला है और माया उह लाकन निकला है दाथ का और यह सर निकला है तो आप यहां पहले बाहर लेका आपरेशन हुआ है आपरेशन में सी के बीर हुआ है जो एंटी की नोडल अपसर है और उनके साथ एक टीम आपरेशन में भाग ली जिसमें अन्य विवाग के जैसे की चक्षू विवाग के फिर डेंटल मेंगजिलो फेशियो सर्जन, ओंको सर्जन, प्लास्टिक सर्जन और नियूरो सर्जन कितने लोग के और उनका जो जो म्यूकर माइकोसिस के जद्धे जो टीसू का डेथ हो गया है उसको लोग हटा है काड करके और अभी मरीज सिफ्ट हो गया है इसलिए मरीज को भी observation में रखा गया था अब यहां इलाज किया गया है देखें वो रेफर वाली बात जो है वो बहुत उसके बारे में हम नहीं कह सकते हैं कि क्या actually हुआ था रेफर किया गया था या नहीं किया गया था यह काना मुस्किल है लेकिन मरीज कुगी काफी serious था और उनका सुगर उगर control साइथ नहीं था इसलिए उनके operation में हमको लगता है कि देड़ी भी होगे या उन लोग जो देख रहे थे मरीज को उनको लगा होगा कि अभी इनेस्थिस्या उसको दिया जाए या नहीं दिया जाए इसके बारे में हम लोग decide नहीं कर पारे होगे कुछ तो confusion था जिसके जलते यह डिले हुआ और अल्टिमेटली आज उनका operation हुआ हम उमीद करते हैं कि वो ठीक हो जाएंगी जैसा पता चला हमको भी इसमें कोट का भी जानबूच कर किया जा रहा है इसलिए मरीज को परिजन काफी परिशान थे और वो परिशांसन से प्रभंदन से और इवन कोट से भी गौहर लगा है तो उनकी बात भी सुनी गई तो कोट उसमें सज्ञान लिया एक सवता और हम से बहुते हैं कि उसी में बताया गया उनको प्रभंदन के दारें की कि इसका इलाज किया जा सकता है इसका ऑपरेशन हो सकता है इसी तहत आज का उपरेशन हुआ आज एसा लिखा गया है तो हो सकता है कि यह बात मैं नहीं कहा सकता है लेकिन मेरी बात जो 4-5 दिन पहले हुई है वेश्विक मा हमारी कोर्णा के वैसे हुए लॉकडान में कई कॉलेज के बारवी कफ्चे के विधाते के प्रैक्टिकल परिक्षा पूरी नहीं हो सकी है जिसके वैसे कई चातर परशान हो रहे हैं ऐसे ही परशान चातरों ने सुक्रवार को प्रैस कलप पहुँचकर मीडिया को बताया कि सबी कॉलेज के कफ्चा बारव में अध्यान रच छात्रों का प्रैक्टिकल परिच्छा अविलम संपन कराया जाया जिससे कि उनका परिच्छ पल बाकि विधार्टों के साथ आ सके ऐसा ही होने से कई छात्रों का भवश अंधेरे में डूप जाएगा चात्रों का यह भी कहना है कि अगर उनकी मांगों पर सरकार ध्यान नहीं देती है तो वा लोग आंदुलन करने को बात दे होंगे क्या करें कॉलेज हाथ खड़ा कर दिया कि हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं तो और बात की हम लोग कॉलेज में परिशाई होगी नहीं मिले आपक अपकास्निक अतिसे तो अब वहां बोल रहे हैं कि इनकल प्रेश्टेंट हो आपको हम लोग मतलब सबका नहीं हुआ था लग करना ही वहां के लिए पोटा जाएगा है विए का दियार्थी है हम लोग सॉस्कार कॉटा हुआ है कि कुछ नहीं क्या सकते हैं जब देता है जब सकतार मैंनेजमेंट कॉलेज को नहीं देता है तब सक अच्छ अच्छ तक टेक्टिकल के नोटिस को निज ने दाला गया था कोई नोटिस नहीं है तरकार की बोली थी कि प्रेट कर लोग कैसे ही जाम दिए अपरील में अस्टार्ट हुआ था प्रेट कर दिया जाता है तो पंडरो सोले तक भुआ था तरकार के भीच माधेसा बंद कर दिया जिया तो बाकी जिनका लास्ट में रोल नंबर था वो सारे अगर नहीं हो रहा है तो हम लोग धरना देंगे और हमारा मांग यही दागा कि हम लोग काभी प्रेटल कर दो प्रेटल कर दो करवा कर और सबका भी जल साथ में खोसित किया जाए ताकि हम लोग आगे अपना भई से देख सके हैं जीले में सरज्ज्याम और बधाल यातात व्यवस्ता सुधने का नाम नहीं ले रहा है ऐसे में जीले यातात पुलिस ट्रैफिक को व्यवस्तित करने के वज़ाए वहां जाच अभ्यान में जावर रूची दिखा रही है शायर जारकर्ण में यातात पुलिस को ही सरकारी कोच भणने की जमेवारी मिल गई है ऐसे में शुकरवार की सुभा सहर के बर्टान सीजी सेंजर के समीप वहां जाच अभ्यान चलाए गया जिसमें दरजनों बाइक सवारों को हेलमेट जरूरी काखजात वा मास्क के अभाव में यातात पुलिस ने कारवाए की जबकि कई लोगों ने बताया कि यातात पुलिस को वहां जाच अभ्यान के साथ साथ शहर के बिगड़ते यातात व्यवस्ता को भी गभीरता से देखना चाहिए जिसे की सड़कों पर अनावशक जान के सिति उत्पनना हो अभी तक किसी ने जुर्माना नहीं दिया है और इसके करन कट पाया जैसे जुर्माना वो भरेंगे चोड़ दिया जाएगा पुर्व विधायक सूरी सिंग बेशा निकार की हेमन सरकार अपने चुनावी वादो को 8 अगस तक पूरा करे नहीं तो करेंगे आंदुलन मीडिया से बात करते हैं सूरी सिंग बेशा निकार की जारकन राच आंदुलन कारी सिनानी के और से घोशना की गई है कि 8 अगस सहीर निर्मन मैतों के साधस दिवस तक वर्तमान मुखमंद्री हेमन सोरिन जी को आगा किया जा रहा है चुनावी वादों को 8 अगस तक पूरा करे 32 के खत्यान परस्थाने नीदी निर्धारित करे और उन लोगों को नियोजन करे साथी पेशा कानून को लागू करे साथी साथी साथ 2012 में जाकर अंदुलन कारी को चिनित कर आयोका जो गठन किया गया था वा बंद हो गया है पचास अगस तक हमारी मांगों को पूरा करे अने था आर पार की लड़ाई होगी मेरे नेत्वित में 1989 में बहतर घंटा का बंद हुआ था उसी के ताइब फिर उगर आंदुलन होगा और सरकार को हम लोगों ने चेतावनी देते हुए आगाह करते हुए खबरदार देते हुए अल्टिमेटम दे दिया कि आपने चुनावी घोसोना पत्र जो किया था वो आठ आगस्त कुरा करे यानि 32 के खतियान के आधार पर इस्थानी निधारीत करे और इस्थानीय लोग इस्तगीत हो चुका है, खतम हो चुका है, अभी तक 50,000 से ज़्यादा आंदलोनकारी का आभी दर लंबित पड़ा हुआ है, उसका जो है सहीदों को सम्मान देना है, आंदलोनकारी को पहचान देना है, उनको पेंसन देना है, प्रती माह 20,000 पेंसन देना है, उनके बच्चों को उनको आशिरितों को सरकारी नोकरी देना है इन मागों को लेकर और मातरी भासा में सिख्चा अनिवार्ज होना है संताली भासा एट सीडूल हो चुका है ओल्ची की लागू नहीं है और यहां मुंडारी यार होल को भासा का कोई महत्तो नहीं है इसलिए यहां का हमारे 89 में जो आजशू का अंदोलन 72 गंटा जारखंड बंद हुआ था और हिंसंक बारदाती हुई थी और केंदर सरकार राजीब गांधी की सरकार केंदरों में बादधो हुई थे बारता के लिए तो उसी तरह बादधो करेंगे अगर नहीं मानेंगे तो आरपार की लड़ाई में वहें मुन सरकार को उखाड फेकेंगे और हमारे गाउं में हमारा राज कायम करेंगे यही अहवान है आठ तारीक को करें और नहीं तो करो या मरों का सामना करें पुर्वी सिम्मुम जीला समार नाले में कल्यान एवंग परिवन मंत्री चपई सोरे ने अपने विवाग के कारी योजनाओं को लेकर समिक्चा बैटकी चारकंड सरकार बने दो साल होने को है जोरान कल्या ने मंग परिवन विवाग की योजनाय धरातल में कितना सफलो पाया इसको लेकर विवाग के मंत्री चमपई सोरे ने जमशेटपूर के उपर इतकाड़े के समर नाले में एक बैटक की इस बैटक में भाच्वा सांसर्द विदुत वरन में तो जीले के सबी विदायक साहिट विवाग के पदधिकारी मौजूद थे जिसमें सरकार की योजनाय को अब तक कितना पूरा किया जा सका है और आगे इसे किस प्रकार से तेजी लानी है इसकी समिक्षा करते हैं विचार वे मश्च किया गया मंतरी चमपई सोरें ने इस बैटक के बारे में जानकारी देते हैं बताया कि सरकार बनने के साथ ही कोड़ना ने जारकन में दस्तक दे दी थी जिस वज़े से सरकार की कई योजनाओं से इस कल्यान एवंग परिवन विवा की योजनाओं की कारप्रनाली में धीमी आ गई थी लेकिन अब जारकन अनलोक के ओर बढ़ रहा है अब जितनी भी योजनाओं रहे गई है उसमें तेजी लाई जाएगी खासकर ग्रामीन छेत्र में लाब आतियों तक इस योजनाओं को पहुचाने के लिए जोर सोर से कारी किया जाएगा जो बिवाग को दाई तो मिला कर्लान बिवाग और परिवान बिवाग दोन बड़ा महत्तों पुन्न है पूरा सदूर ग्रामीन छेत्र से जुड़ा हुआ है और उस ग्रामीन छेत्र को कैसे डेवलोप होगा और इदर जतायत का सवीदा कैसे होगा उस विवाग का मुझे दाईतो है उसी बारे में आज जैसे नियंतरन हुआ करोना उसी विवाग जीला वाज क्या हमारा प्रगतिया है क्या कामकाज हो रहा है जोजना क्या है कितना पूर्णवा अपुन्न हुआ इस सारी चीज आज समीचा क्या गया विवाग अपना इस तर से इस लोकडाउन में जो स्वाथ सुरच्च सब्ता जो लोकडाउन हुआ उस बीच में परिवहान विवाग बहुत महत्पूर्णव विवाग है और उन अपना निभाया है अर उसी बीच में कंलान विभाग को भोकि हम पुछ जनने समझने का पिछक्चा कि हमारा इस श्चेट्र में कंलान विवाग ओरषियह जो आज जोजना ग्रामिन शचेट्र में हो या लालूक बीच में उस सर चीज जनने का हमने प्रयास किया है लेकिन बीभाग अपना ओर्ष्य जो काम है गति दिने में कर रहे हैं कर रहे हैं कर दा मंत्री बनने के बाद आपका ही घोषना था यह सोच एमन सरकार कहा है यह जब सरकार बने कोरुणा भी हम लोग साथ में आ गया निशीत रुप से जो हम लोग को गति देना था जो जोजना को लाने था नहीं होश्र का धिमा हुआ है लेकिन बांद नहीं हुआ है आप नियंत्रन में आगया आप तेजी पकड़ेगा देखिए हम पिछली का अलोचना एभी कार की टाइम बिरबाद नहीं करना चाहते हैं हम लोग कुछ समय अभी नियंत्रन होते जारा अब नहीं हम लोग काम करते जाएंगे अलोचना जितना किर जाएगा उतना खुछ निकलते रहेगा उससे आपका समय हमको विरबाद महीं करना चाहते हैं उसके लिए अलाग अलाग प्लेट प्रम है उसी जगा में उस बात को र और चालकों को रेलवे और अडिटोरिय में खटा कर वैक्सिनेशन अभियान चलाए गया जिसे कि और चालकों का कौर्णा वारेस से बचाओ हो सके साथिंक उनके उर्टों में सवार होने वाले यातिरों की भी स्वास सुरक्षित रह सके जोरान एस्डिया में मीडिया को ब घंबाट में जितने वैक्सिन वैक्षिन लेनी है जितना देना है अथनवीची पुण हो नहीं पा रहा है हम लोग कल वहां की भी था हिए था हम माधों यहाहां पर फरश बेले ओ भीडिय को नियंतरित करने के लिए случа Nich वयाए क्या लोगों को बहुत ज़्यादा ज़रोथ है और कम है तो उस इस्तिति में यह सिच्टोइशन साइंगे लेकिन हम लोग पुलीस और वहां की जो टीम रहती वो कंट्रोल कर लेती इसमें कोई बीश्य इश्यू नहीं अज आज हम लोग अपना आटो चलाते हैं पैसेंजर समारे साथ रहते तो हम लोगों को यह जाता तो बहुत हट तक हम लोग सुरक्षित रहते तो उसी आलोक में एक डिसन लिया गया है कि जितने आटो चालक हैं उन सबों का वेक्सिनेशन किया जाना है तो आप जहां पे हम ह हैं तो जितने आटो चालएग हैं वह हमेशा यहीं पर आके अगर אל लगबग सोख कअ वैक्शिनेशन करना हैं अ कि जो भी ओडिलिया है तो जो भी यह लोग तो यह अफरा बधिया क्यों कि वहाएक है इसे ओप अवर्प शालक को रोगड़े तो यह कुछ और को जागुरू करने है कि इनके जो बहुत सारे लोग ले रहे हैं वो अपना गुणिकेट करेंगे लोगों को एक यह माध्य करेगा है दूसरा आए दिन हम लोग श दूसरी इस्तिति है कि संग वालों के साथ मेरी सहमती बनी है कि वैसे आटो चालक अगर वैक्सिन नहीं लेते हैं और उनकी गाड़ियां चल रही होती है तो हम लोग वैसे आटो चालक को संग की सहमती से हम लोग रोक भी देंगे ठीक है और उसके लिए हम लोगों ने ट्राफिक पुलिस को समती दिये कि अगर आप देखते हैं किसी का उतके बाद सर्टिफिकेट नहीं है और उसके बाद तो जैनुमिन ग्राउंड नहीं है वैक्सिन नहीं लेने का तो वैसे वाटो को हम लो रूप शेहर वाशेर के आसपास इस तिर्ट जगनाथ मंदिर में श्वैश्विक मामारी को देखते हुए कोर्णा काइड लाइन के तहित प्रभू जगनाथ के नेथ उतसव का आयोजन किया गया जिसमें पुरो इतने वीधी विदान और मंतर चार के साथ पूजा पाट किया एक पक पट्ट बांदी जाती है नेत्र उतसव से पहले पट्टि खोनने की परंपरा है इस सिक्रम में खास मायल इसतिक जगनाथ मंदिर में नेत्र उतसव पूजा का रजन किया गया जहां मंदिल कमेटे के साथ साथ सहर वसहर के आसपास के पुरो ही तो कोड़ना का गाइड पारा जुलाई को रत्यात्र है। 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 पुछो आप, हम लोग का जो निती, नियों, कर्मा, विधी, अनुसार में एहीं पूजा होगा। हम लोग का रत्यात्र है। क्या नाम हूँ आपका। मेरा नाम अन्जन कुमार महापत्र है। पूरे देश में सहर का नाम रोशन किया था। उनके पूनितीती पर वधायक मंगल कालिंदी के साथ समाज के कई गन्यमान और सम्मानित लोगों ने शहीद किशंदूबे के घर पहुँचकर उनके तश्वीर पर पुष्प अर्पित कर मालपन किया। और उन्हें एक मिनट का मौन रख सर्धर्शमन अर्पित किया। और उन्हें पूरा उम्मीद है कि बोजल सहीद किशंदूबे की प्रतिमत स्थापेतर उनके नाम से एक चौक का नाम होगा। उन्हेंने कहा राज कि सरकार सहीदों के सम्मान के लिए कटी बद्ध है और इस दिसा में कार कर रही है। सबसे पहले तो मैं आज हमारे सहीद, दीर सहीद किशंदूबे के पुनिस्ति कर सरदाजिली दिने हम आये हुए हैं। और साथे साथ उनके परिवार के लोगों को भी मैं ता दिल से मैं निवाद देता हूं कि आईसे परिवार जो एक देश के सवा करोर लोगों के लिए जो अपने जान कि अहुती दी है। उसकी बलीदानी बेकार नहीं जाएगी और हमारी सरकार हमेशा से सहीदों को सम्मान देने का काम किया है। और कल हमने शेकदरपूर के जो दियारेम जो है। से हमने बाते की हैं कि सहीद की संदुगे का मुर्की वहां लगना चाहिए। और राजी के मान्य मुक्त मंत्री हैमन पुरण साथ से भी हम इस बात को रखेंगे। और निश्चित रूप से सहीदों का सम्मान के लिए आगे बढ़कर हम लोग काम करने का काम करेंगे। कि अभी हमारे जो बहरागोडा विदान सवा छेतर में गनेश हज्दा का जो सहीद हुए देश के लिए हमें पता चला कि वहां उनकी मुक्ति बंद रही है। हमारे देश हीद के लिए, देश के लिए लड़कर सहीद होने वाले किस business है की मुटित हम लोग ममान करते हैं। और हमने बात भी किये हैं। और आगे हम लोगो फूसिस और परियास रहेगा ति हम लोग आगे बढ़ इनका सम्मान देने का हम लोग काम करें और परिवार एक लाचार इवंग बेबस पिता अपनी पत्नी इवंग बेटियों की भूख मिटाने के लिए साल की पुत्री को लेकर हाथ में कटोरा लिये दुकान दुकान भीक मांग रहा है और अपने परिवार का जीवन यापन कर रहा है यह एक दुखताई द्रिशी दिखने से कलिजा मुग को आ जाता है जहां तक हो सके दुकानदार इनके पेट को भड़ने के लिए यथा संभव पैसे दिया करता है मगर आखिर कितने दिनों तक इस तरह अपने परिवार का जीवन यापन कर रहे हैं 33 वर चे अनिल कुमार सिंग बागबड़ा किताडी का रहने वाला है जो लफार्ट से विन कंपनी में ड्राइवर का काम किया करता था 25 जुलाई 2017 की बात है अनिल कुमा पैर कार्ट दिया गया जिसके बाद यह परिवार के लिए बहुत सा बन गया भाईयों ने इने घर से निकाल दिया तब यह अपने दो बेटी ममता कुमारी 8 वर्ष एवंग गुडिया कुमारी 6 वर्ष एवंग पतनी के साथ भटकने लगा चारो तरफ जब कहीं भी ने किस मांग करी किसी तरह से परिवार को पालूंगा इसी को लेकर अपने 6 वर्ष पुत्री गुडिया कुमारी को लेकर रोज हाता हल्दी पोकर हिंसल वर राजनगर आधी जगों में फीक मांग कर अपने परिवार को पाल रहा है बाप बेटी की दिरिश्च को देखने से लगता करना तो हम लग दिख मांगे खारेगे पढ़ना चाती हो है कि अब गाड़ी सिमेंट चलाता था गाड़ी देश्च का पार चलता है यह भी जूली बार चलता है गाड़ी हैंडवर देके दूसरे ड्रेवर साइकल से आ रहता है कारवाला तुझे समाट यह रात का नौटरी तो अब है कि अब काम खोज नकाता है कि मेरे को लड़ी पर देखाता है तो अभी आप कैसे जीवन एपन कर रहे हैं जीवन ऐसे वह कुछ कोई काम भूज नकाता कई तो काम देने ही कुछता मैं अगर वह पोड़के लड़की इसको अब होगा अब कर देखें को तो मांगने मांगें तो जारत करना पड़ रहा जरता यह घटना किता पहले हुए तो यह पच्छी जुलाइट तो थाजन सतरह में वा तो लगवाद तीन साल हो गई जाएगा जो जाएगा जुलाइग और आपको विकलांग पेंसर मिलता है नहीं मिलता ह कोई है ने को जान पहचानगी कि कुछ कारवाद यह तो मेरे को बोलता था तो लेकिन सफ है जाने की शोचना करना पर दो बच्छी लोगा पढ़ाए कैसे हो अब अपने कुछ पड़ा लिखा हूं पोड़ा पोड़ा पने से पड़ाने कर दो आप इस अब आप इतना जमशेटपूर के मांगो सारा सीटी में नाबालिक से दुशकम और देवयपार कराने के मामले में नया मोड आ गिया है आरोपे पर केस आरब करने के कोट के आदेश के साथ विपक्षी दलों ने सरकार और मंत्री पर हमला तेच कर दिया है मामले के सुनवाई कर रे स्पेशल कोट पॉस को एड़ी जी पांस सुभास की अदालत ने पीड़ता की मां की अरजी मनजूर कर ली है इस अरजी में स्वास मंत्री बनना गुपता के भाई गुड़ू गुपता तत्कालिंडियस पी अजय केरिकेटर तत्कालिंड एमजीम थानेदार इंदा धनसारी सहीद कुल 22 लोग का आरोपे बनाने के अपील की गई थी कोट ने स्यारपीसी की धारा 319 के तहती ने आरोपी बनाने और इन पर ट्रैल चलाने का अदेश दिया पीड़ता की मां ने इस साल 3 मार्च को कोट में अरजी दाखिल की थी जिसमें आरोपे के नाम पते में टूटी होने के बाद दुबारा एक जुलाई को सभी 22 लोगों के नाम पते के साथ संसोधित अर्जी दाखिल की और इन्हें अभियुक्त बनाने की मांग की लोग अभियो जग आरके शर्मा ने कहा पीड़ते की ओर से सिर्पीसी की धारा 319 का आविदन न्याले में दिया इया था इसमें कुल 22 लोगों को अभियुक्त बनाने की गुहार लगाई थी अधालत ने आविदन पर सुनवाई के बाद मामले से जुड़े सभी लोगों अभियुक्त बनाने का आदेश पारित किया है असके बाद सभी आरुपे को समन भेज़ा जाएगा दुशकर मामले में राज के स्वास मंत्री के भाई का नाम आते ही विपक्षी पार्टे राज सरकार पर हमला बोल दिया है जहां जम्शीतपूर के भाजपा पार्टे के सांसर देव विदुत वरन मैतों ने अस घटना को दुर्भाग के पुन बताते हैं सहर के लिए शर्मनाग बताया है उन्हेंने स्वास मंत्री के बिना नाम लेते ही इस खिनोने अपरात के आरुपियों पर कड़ी कारवाई की मांग सरकार और प्रसासन से की है वहीं जमशेतपूर पच्चमे के भाषपर प्रत्याशी देवेंदरी सिंग ने इस मामले को लेते विश्वास मंत्री ने इस्तीफा की मांग की है उन्हेंने का कि मंत्री के चालक पर दुशकम का मामला दर्ज मंत्री के भाई पर दुशकम का मामला दर्ज मंत्री को खुद आगया कर इसका जवाब देना चाहिए नहीं तो मंत्री पत से इस्तीफा देना चाहिए पीड़ते के साथ पूरा भाज पर पार्टी खड़ा है और हम लोगों को न्याले पर पूरा विश्वास है कि पीड़ते को न्याय मिलेगा कि ये पीड़ता तो पले बहुत दिन से 1918 से ही ये दोड रही है और इसमें चुकी पूलिस के बड़े-बड़े अधिकारी इस बलतकार की खटना में समलित थे इसलिए केस को दबाने का प्रयास हुआ उसमें मानिय स्वास्त मंत्री बनना गुपता के भाई भी है और भी करीब 20-22 लोग इसमें समलित है जिसमें DSP भी है इस वेक्टर भी है ये नाबालिक है पोस्ट को एक्ट में ये ती लोगों को पकड़ करके 2018 में एक एक उसको बोलते हैं ने कि खाना पूरती करे खतम करन पर क्यों इसमें इतने लोग समली थे उसने बयान दिया कोड के अंदर में तो कोड ने संग्यान ले लिया इसमें इसे पोस्को और क्याना में ये 376 का मुकदमा तो बन रहा है तो मानने मंत्री जी का भाई है और मंत्री जी खेट बोट मुक्याना में ये ड्राइबर पर भ जिनके पर 376 के मुकदमे होते हैं तो चुकि कोट ने संग्यान लिया है अब इस पर काम पुलिस को करना है उस बच्ची को न्याई मिलना चाहिए उसको न्याई के लिए बहुत दिनोस्ट डर नहीं ठोकर खारी बचारी हो बच्ची है वो इसमें DSP इस्पेक्टर और नेता के भाइभी इसमें शब्ली यह इस बिल्कुल करवाई होनी ची उसको न्याय मिलना चाहिए और कानूं को अपना काम करना चाहिए परदर्सा के इसाब से को जो पीडित है जो न्याय की गुहार लगा रही है मामनी न्याले ने उसको न्याय देने का प्रयास कर रहा है भारतिन गटना जो लोग भी अंजाम दे एक गलत है और इन समाग में नहीं होना चाहिए जो दसी बेखती है उसको पुरा-पुरी करवाई होना चाहिए और बच्ची का जो है इनसाम मिलना चाहिए कानून का घर जो है देर है अंदेर नहीं वो तो आजना कल बुरा कम का बुरा होता ही है और हम चाहते कि ऐसा उसमें पानिस्ट हो जाकि अने वाला समय इस तरह का कोई घटना ना घटे और सभी का नजरिया जो है गलत तरीका है इसको लोग करवाई अगर होती है तो निश्चीत रूप से क्राइम घटे का कम होगा और बेटी लोग का इंसाब बेटी को मिन सब मिलेगा कितना दुर्भाग है कि मंत्री के ना हम तो हमको कि किसी को पताने कौन इसमें घटे तो जांच का विसाय है पर कोई भी आदमी इस तरह काम करें किसी ओवाई सैड प्रभाब साली हो साधारान हो बेटी जो है महिला जो होते अवला होती है सभी को मालूम है क है भाबरत की परांपरा इसका सांस्कृति इसका जो रिती रिवाई सबसे गिष्चों में अलग है हम लोग सभी भायवहन के रूप में मानते हैं बड़े को गार्जन का रूप संगा देते हैं और इक परिवार की बाते रहते हैं सबी समाज के लोग एकी नजरिया से सब र दोसी नहीं बता सेकने जब तक जांच में पुलिस की जांच में सही लोग नहीं आ जाता है जो लोग है लेकिन गलत हुआ है उस पर जांचों को से पानिस्ठ होना जाए तो हम सब हमेशा खाड़ी रहते इस तरह कुई भी घट न घटता है पाटी भारतिये जनता पाटी ऐसे परिस्तिति में पुरा जीला नहीं परदेश उनका साथ खड़ा है परिवार के साथ खड़ा और हम लोग नहाई का मांग करें यह मामला दो हजार अठार में केस दर्ज हुई थी जनवरी माह में जो इस केस की पेडिता है उनकी माह की द्वारा चुकि पॉस्कों का केस है उ बाखी लोगों का नाम पुलिस ने नहीं समिट किया और सिफ तीन लोगों पर एफा यार दर्ज होकर कोट में इसका ट्राइल चल रहा था इस मामले पर CID जांच भी चल रही थी जो कि CID जांच रिपोर्ट अभी तक समिट नहीं हुए थी इसके लिए पिडिता के द्वार मापोर्ट नहीं द्वाई पिडिता की युजिए तरह इसके लिए व्योगों के बाकी गषो बाखी जितने अक्युजड अर लोग है जिनका नाम आया है, उन लोगों का नाम जो बाकी गवाह दिये हैं, इसमें दस लोगों की गवाह हुई है, जिसमें बाकी गवाह भी इस नाम को सपोर्ट किये हैं, उसी के वज में मैंने 319 का पेटिशन डाला है, कि जिन बाकी लोगों का नाम आया है, उन्हें भी नोटीस कि में होता नहीं है बहुत से जो भी प्रशासनी का अप्षर है वो लोग सभी लोग सपोर्ट कर रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि आगे मुझे नियाए मिलेगा इस परिता को नियाए मिलेगा परसुड़े के सरजम दर जगता मैदान में जीला परिसाथ उपादैक्ष राजकुमार सिंगे द्वारा सरना समित मार्शल मनवा कलब के खिलाडियों को जैकेट और फुटबॉल प्रदान करों ने खेल के प्रती प्रो साहिब किया गया और उनके उजल भविश के कामना की ज जीला परिसाथ उपादैक्ष राजकुमार सिंग्ने जौरान खिलाडियों से मुलकात की और उनका हौसला अफजया किया साथ उनके बीच फुटबॉल और जर्शिय का वित्रches का प्रया किया जरूरत है एक मंच प्रदान करने की ऐसे में खिलाड़ी को प्रोचाहित करने के ओदेश से उन्हें आगे बढ़ाने के ओदेश से हर संभव प्रयास किया जा रहा है इसलिए उनके बीच खेल सामगरी को वितरन किया जा रहा है उन्हेंने बताए वे हमेशा प्रयास रथ रहते हैं खिलाड़ो को आगे बढ़ाने में उन्हें जोरान खिलाड़ो के उजवल भविश्की कामना की सरना सामता मार्वल मांडवा कलब को आज हमारे और से फुटबॉल और सभी हमारे युवा साथी को जर्सी देने का काम हम लोग देजारा किया गया है क्योंकि सुरू से रहा एक जमसेदपूर जो छेत रहे जमसेदपूर में खासकर परसूडी सरजम्दा सरजम्दा जो हमारा छेत रहा यहा से एक से प्लियर भारत भी खेले हुए है और यहा से प्लीर प्लेटफौन मिलने की देरी है, प्लेटफौन मगर मिलता है तो यहा के प्लियर अपने आप में नाम रोसन का काम करते हैं इसलिए हम लोगों ने यहां के युवा को आगे बढ़ाने के लिए आज कलब को सभी जितने भी हमारे युवा टीम है उसको हम लोगों ने जर्सी दिया, दो फुटबल दिया और जरुवत पड़ेगा तो हर जगह पर, हर मुकाम पर इनके साथ हम लोग खड़े रहेंगे ता contact number 790-330-2477